तो इस लाल रंग के ओटीटी पर एक indian vampire वाली सीरीज रिलीज हुई है, जिसका नाम है tooth Pari when love bite. जैसा कि netflix के सीरीज का जनरल फार्मूला है तो इसमें भी आपको 45 मिनट का टोटल आठ एपिसोड देखने को मिलेगा। तो अब हम सोनपरी देखकर बड़े हुए हैं तो इस टूथ परी को भी देख लिया। तो ये सीरीज मैंने तो देखकर कंप्लीट कर लिया है, लेकिन क्या आपको ये सीरीज देखनी चाहिए या नहीं, ये जानने के लिए आपको इस वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा। तो सीरीज की स्टोरी टेक प्लेस करती है कोलकाता में। पता नहीं आजकल मैं जो भी मूवी एंड सीरीज देख रहा हूँ वो कोलकाता में ही टेक प्लेस करती है। जैसे कि जुबली में भी कोलकाता का रॉय थिएटर था and Mrs underwear sorry undercover की स्टोरी भी कोलकाता में ही टेक प्लेस करती है एंड ये टूथ परी भी कोलकाता में ही घूमती है। तो इस सीरीज की फैंटेसी दुनिया में कोलकाता में इंसानों के साथ कुछ vampire भी रहते हैं एंड ये लोग लगभग 300 सालों से रहते आ रहे हैं, लेकिन अब इन vampire की टोटल संख्या सिर्फ 30 बची है एंड ये लोग इंसानों से छुप कर एक मेट्रो स्टेशन के नीचे बिल बनाकर रहते हैं एंड इनका बिल कुछ इस तरह का दिखता है जहाँ पर कुछ इस तरह की लाइटिंग की गई है। अब इस तरह की लाइटिंग से ये जगह कूल कम एंड एक कोठा ज्यादा लगता है। तो इन लोगों ने अपना नियम बना रखा है कि कोई भी ऊपर नहीं जाएगा एंड इंसानों का खून नहीं पिएगा। एंड यहीं पर आती है रूमी नाम की ये vampire, जो कि इस सीरीज की मेन कैरेक्टर है। ये इंसानों का ताजा ताजा चूसना, मेरा मतलब खून चूसना पसंद करती है एंड इसलिए ये सबसे छुपा कर हर रात अपने बिल से बाहर आती है। एक दिन खून चूसने के चक्कर में इसका vampire वाला एक दांत टूट जाता है एंड इस दांत की मरम्मत के लिए ये रॉय नाम के एक डॉक्टर के पास आती है एंड इसी डॉक्टर से बाद में जाकर इसे प्यार हो जाता है। तो सीरीज में vampire है तो vampire हंटर भी दिखाया गया है, जहां पर हमें कटमुंडस नाम का सो कॉल्ड vampire हंटर नाम का एक ग्रुप देखने को मिलता है, जिसकी लीडर ये लेडी है जिसका नाम है लूना लुका। अब ये सीरीज कितनी अच्छी या कितनी बुरी है इसका अंदाजा आप एक बात से लगा सकते हो कि इस पूरी सीरीज को मैंने netflix की एक फैसिलिटी का सहारा लेते हुए देखा है, जो कि है 1.5 स्पीड का। एंड वो भी मैंने पूरा इसीलिए देखा क्योंकि मुझे रिव्यू करना था, क्योंकि ना तो इस सीरीज की स्टोरी इंटरेस्टिंग है एंड जितनी भी चीजें दिखाई गई है उसे अच्छी तरह से दिखाया नहीं गया है। कम से कम आपके पास जो है उसे तो अच्छी तरह से परोसो। इस सीरीज में इतने सारे लूप होल्स हैं जिस पर कि इतनी लंबी वीडियो बन सकती है जितनी लंबी ये सीरीज है। एक सीन में डॉक्टर रॉय के सामने रूमी अपने पावर का इस्तेमाल करते हुए जंप लगाती है एंड फिर से ऊपर कूद भी जाती है, लेकिन एक बार भी डॉक्टर रॉय को ये बात अजीब नहीं लगती है। रूमी से ये नहीं पूछता है कि तुमने ऐसा कैसे किया। दूसरा ये कि सेकेंड या थर्ड एपिसोड में ही रूमी श्रीला की मौत का बदला लेने के लिए लूना लुका को मारने की कसम खाती है एंड पूरी सीरीज के दौरान वो लूना लुका को ढूंढती रहती है एंड लास्ट में जाकर उससे मिलती है, जबकि लूना लुका टीवी पर भी आ चुकी रहती है, यानी कि उसे ढूंढना एकदम सिंपल था। ऊपर से ये सो कॉल्ड कटमुंडस पूरी सीरीज के दौरान सिर्फ एक vampire को मारता है, बाकी पूरी सीरीज में पता नहीं ये ग्रुप कहाँ सोया रहता है। वीएफएक्स एंड सीजीआई का ज्यादा यूज तो नहीं किया गया, सिर्फ लास्ट के एपिसोड में जाकर हमें थोड़ा सा यूज देखने को मिला था एंड जितना भी था वो भी बिल्कुल अच्छा नहीं था।
जैसा कि मैंने बताया कि इस सीरीज की स्टोरी टेक प्लेस करती है कोलकाता में, तो कैरेक्टर के मुंह से हमें समय समय पर बंगाली सुनने को मिलता है, जो कि सीरीज को समझने में काफी डिस्टर्बिंग लगता है, क्योंकि बिना सबटाइटल का आपको कुछ भी आइडिया नहीं लगेगा। कैरेक्टर की बात करें तो एक दो कैरेक्टर को छोड़कर बाकी किसी भी कैरेक्टर को डेवलप ही नहीं किया गया है। इन तीस vampire की जो लीडर रहती है यानी कि ऑरा, वो समय समय पर हाइबरनेशन में जाती रहती है, लेकिन क्यों इसके बारे में कुछ अता पता नहीं। सिर्फ इस सब इंस्पेक्टर का कैरेक्टर आपको पसंद आएगा। सीरीज के लास्ट एपिसोड में जाकर हमें रूमी लूना लुका के बीच एक फाइट देखने को मिलता है एंड यहाँ पर हमें रूमी के बारे में एक ट्विस्ट देखने को ये मिलता है कि वो सबसे स्पेशल है, लेकिन फिर से क्यों स्पेशल है ये पता नहीं। अब ये सीरीज जैसी भी है, लेकिन इसके लास्ट में इसके सीजन टू को सेटअप करने के लिए, लेकिन जिस तरह का इस सीरीज का हाल है मुझे नहीं लगता कि netflix इस सीरीज को रीन्यू करेगा। 1899 सीरीज को तो netflix ने कैंसिल कर दिया था, जबकि वो सीरीज तो इसके सामने मास्टरपीस थी एंड उसे डार्क सीरीज के क्रिएटर ने बनाया था। तो इस सीरीज के सीजन टू को तो भगवान ही बचा सकते हैं। तो वीडियो को यहीं खत्म करते हैं। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करके शेयर करके सब्सक्राइब कर लो।